नमस्कार दोस्तों मैं डोक्टर अमित कुमार जहा हूँ और मैं बंसर होस्पिटल भोपाल मध्यप्रदेश में एक कंसल्टन्ट यूरॉलोजिस्ट एवं किड्नी टांस्प्लांट सर्जन हूँ आज हम बात करेंगे यूरिन के कल्चर सेंसिटिविटी टेस्ट के बारे में यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के डाइग्नोसिस में यह सबसे महतुकूर्ण टेस्ट होता है इसमें हमें एक स्टराइल कंटेनर में हमारा पेशाप का एक सेंपल देना होता है इसकी रिपोर से कॉलोनीज बनाने में दो से तीन दिन का समय लगता है यह इसलिए नहीं है कि टेस्ट देर से हो रही है इतना यूजवल टाइम है उसका इसके अलावा यूरीन कल्चर टेस्ट की अगर मैं बात करूं तो यूरीन इंफेक्शन की डागनोसिस के अलावा अगर हम किसी प्रोस पार आ रहा है और उसका पता नहीं चल पा रहा है कि सोर्स क्या है इंफेक्शन का कहां से मतलब किटानू पनफ रहें तो फिर उसमें भी यूरीन कल्चर का टेस्ट किया जाता है बहुत से मरीज जिनका ऑपरेशन हो चुका है ऑपरेशन के बाद बुखार आ रहा है तो उन मरीजों में भी यूरीन कल्चर टेस्ट करके यूरीन इंफेक्शन को रूल आउट किया जाता है बहुत से मरीज हैं जो पिशाब की नली पे लंबे समय से हैं जिनको नियूरोजेनिक ब्लैडर है जिनको पैरलिसिस हो चुकी है या स्पाइनल कॉर्ड में चोट लगी हुई तो इसका सेंपल को कलेक्ट कैसे करना चाहिए ऐसे पेशेंट हमें क्या पता होना चाहिए पेशेंट के तो देखा जाए तो यूरीन कल्चर का सेंपल लेते वक्त पूरुशों में या महिलाओं में या बच्चों में जो भी आदमी ये सेंपल ले रहा है उसको अपने दोन शुरुवाती 5-10 ml का यूरिन जो है वो ऐसे ही निकल जाने देना चाहिए मध्यधार का स्पेसिमें जो है मेडिल आफ दस्ट्रीम यानि पेशाब करने लगे शुरुवात से पीछे का जो पेशाब आ रहा है वो 15-20 ml यूरिन जो है हमें इस तरह के स्टराइल कंटेनर में ले राइट हैंड में जो स्ट्रीम है पेशाब की विना आजू-बाजू के अंगों से टच हुए सीधा इस कंटेनर में जाने के बाद इसको अची तरह से कैप लगा देंगे कैप लगाने के बाद ये लेबरेटरी को हम सौप देंगे इसको टेस्टिंग के लिए अब पुरु किटानुग्रो होगा वो चमडी के किटानुग्रो हो जाएंगे इसमें तो उससे हमें सही एडिया नहीं लगेगा तो ऐसे महिलाओं में जब सेंपल लेना हो तो पहले तो लेफ्ट हैंड से आगे की चमडी को थोड़ा फैला लेना चाहिए ताकि पेशाब की धार जो निक अगर अवश्यक इतना अवश्यक है इन कल्चर टेस्टो सबसे अच्छा यह होता है कि पेशाब की नली डाली पिशाब के रस्ते में और सैंपल लेने के बाद उसमें लेने को दिया तो यह सैंपल लेने के तरीक हुए ख्याट्य सynen कल्चर टेस्ट को लेबरेटरी में एक इसमें चोंदी चोंदी जयांति हैं चोोटी कोपड़नीज ऐसे आपकी लोनी बनता से माइक्रोधमूरे किटान वे कोई सिम्टम में है कोई भी लक्षा नहीं हो रही है उनों कि बन गई है तो उसे हम पॉजिटिव टेस्ट या सिगनिफिकेंट मानते है यानि आपको यूरिन इंफेक्शन होने के काफी प्रबल चांसे है जिन मरीजों को सिंटम से उनमें एक एमेल में अगर सो कॉलोनी फॉर्मिंग उनिट सो कॉलोनी से ज्यादा भी अगर बन जाती है तो उसको पॉजिटिव टेस्ट माना जाता है तो यह यूरिन कल्चर के टेस्ट के बारे में था यहां दो तिन पॉइंट मैं इसे बताना चाहूंगा जिनको पेशाप की नली पड़ी हुई बहुत टाइम से नियूरोजेनिक ब्लैडर वगेरा है उनमें ऐसे ही यूरिन कल्चर कई बार पॉजिटिव आता रहता है वह को दर्शाता है पिशाप की नली के आजू-बाजू की टानू कोलोनी बनाके बैठ जाते हैं उसको बार-बार टेस्ट करने से कल् अधि रहिआ ईपर पॉजिश करते हैं उससे याध्र होते और रहते हैं उसके कि आपको में प्राइश एंपर को थी रहते हरो ज पेटम होले के फ्री नहीं करते हैं इस विदीो में इतना ही धानिवाद झाल झाल